नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC ANM नई भर्ती के लिए फॉर्म आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। इसके पहले जब हमने सुबह वीडियो बनाया था तो उस समय तक लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ था, लेकिन अभी लिंक एक्टिवेट हो चुका है, फॉर्म आवेदन शुरू हो चुके हैं। फॉर्म आवेदन में आपको कोई भी गलती नहीं करनी है। वीडियो को आप सभी जितना हो सके शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि फॉर्म भरने में गलतियां अगर एक बार हो जाए, कोई भी मिस्टेक हो जाए तो फिर आपको उसकी वजह से बहुत परेशानी उठानी पड़ती है। तो सबसे पहले आप सभी को ऑफिशियल साइट पर आ जाना है UPSSSC के। ये वाली ऑफिशियल साइट पर आप U P triple S C dot G O V dot in search करेंगे तो आपको इस वाले साइट पर आना है। तो ये होम पेज ओपन हो चुका है UPSSSC की ऑफिशियल साइट का। और अगर आप इसमें देखेंगे तो इसके पहले वाले वीडियो में ये चीज़ें शो नहीं हो रही थी। लाइव एडवर्टाइजमेंट यानी जिन भर्तियों के लिए फॉर्म भरे जाने होते हैं तो उन भर्तियों को यहाँ पर शो होना होता है। तो आप यहाँ पर डायरेक्टली क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। डायरेक्टली यहाँ से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो यहाँ से भी आप आ सकते हैं उसी पेज पर। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तभी भी आप उसी पेज पर आएंगे। तो आपको जहाँ से मन करे आप वहाँ से क्लिक कर लीजिएगा फॉर्म भरने के लिए। और ध्यान दीजिएगा इसको आप डेस्कटॉप साइट पे कर लीजिएगा अगर मोबाइल से फॉर्म भर रहे होंगे तो। और अगर आप पीसी हो, लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो या फिर साइबर कैफे, जैसे भी आपको फॉर्म भरवाना हो, बस फॉर्म में कोई गलती ना होने पाए। व्यू एडवर्टाइजमेंट अगर आपको देखना हो पीडीएफ, तो ऑलरेडी पीडीएफ आप सभी लोग देख चुके हैं। कैसे फॉर्म भरना है इसके लिए कुछ इंस्ट्रक्शन होते हैं, अगर आप चाहें तो ये क्लिक करके यहाँ से देख लीजिएगा। ठीक है, हम दोबारा से आ जाते हैं उसी पेज पर। अब यहाँ पर क्लिक करेंगे अप्लाई वाले पे। हम आपको पूरा step by step पूरा फॉर्म फिल करके दिखाएंगे। अभी यहाँ पर कुछ प्रोसेस आपको दिखा देते हैं, उसके बाद भी पूरा हम फॉर्म सबमिट करके भी आप सभी को बताएंगे। और किसी भी सिस्टर को फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत आए तो आप हमसे पूछ लीजिएगा। और अभी यहाँ पर एक सिस्टर का जो फॉर्म भरने के लिए हम यहाँ पर आप थोड़ा सा प्रोसेस करके दिखाएंगे आप सभी को। और इसी तरीके से किसी और का भी अगर फॉर्म फिलअप करना होगा तो आप हमें बिल्कुल बता सकते हैं। एक दो लोगों का फॉर्म भर के हम और बता देंगे ताकि आप सभी को हेल्प मिल जाए कैसे फॉर्म फिलअप करना है और कोई भी आप सभी से गलती ना हो फॉर्म भरने में। यहाँ पर देखिए आयु सीमा अट्ठारह से चालीस है। अगर आपको आयु सीमा में छूट चाहिए होगी तो फॉर्म भरते समय एक जगह ऑप्शन आएगा कि क्या आप कोई एडिशनल एज रिलैक्सेशन चाहते हैं। अगर आप चाहते होंगे तो वहाँ पे यस करना है, नहीं चाहते तो फिर नो कर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप 40 साल से ऊपर अगर आपकी आयु है, अगर आपको संविदा के आधार पर या फिर अपने आरक्षण कैटेगरी के आधार पर अगर आपको आयु सीमा में छूट चाहिए तो आप वहाँ पर यस कर दीजिएगा, अदरवाइज नो करिएगा। सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर ठीक है, इसको आप पढ़ लीजिएगा। और पीईटी 2023 के आधार पर ही फॉर्म फिलअप होंगे, ये पूरी डिटेल इसको भी देख लीजिएगा आप सभी। 2023 ये वाला पॉइंट। फिर दूसरा पॉइंट भी आप सभी देख लीजिएगा कि जो भी अर्हता है, सभी के सभी शैक्षिक अर्हता या जो अन्य पात्रता है, फार्म आवेदन की लास्ट डेट 27/11/2024 तक आप सभी के पास होना चाहिए। पीईटी 2023 आवेदन में भरी गई सभी जानकारी स्वचालित रूप से इस आवेदन पत्र में प्रदर्शित होंगी। कुछ चीज़ें हो सकता है कि अभी तुरंत एडिट ना हो, चेंज ना हो, तो उसको बाद में आप चेंज कर लीजिएगा मॉडिफिकेशन में अगर हो पाता है तो। ठीक है, पच्चीस रुपये फीस है। और संशोधन में क्या-क्या संशोधन कर पाएंगे उसको लेकर के यहाँ पर दिया गया है, बाकी नहीं कर पाएंगे जो इसमें मेंशन नहीं है। कोई भी गलत तरीके से फॉर्म अगर भरते हैं उसमें कोई भी दिक्कत होती है तो उसकी जिम्मेदारी अभ्यर्थी की होती है। शॉर्टलिस्ट को लेकर के दिया गया है। ठीक है, फीस भुगतान, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर आपको अपना मेंटेन रखना है पूरे भर्ती प्रक्रिया के दौरान, कोई भी बंद ना होने पाए। अब यहाँ पर देखिए दोबारा से वही चीज़ें हैं कि आप सभी शैक्षिक या अन्य पात्रता मानदंडों को आवेदन की लास्ट डेट तक पूरा करते हैं। कोई भी जानकारी अगर असत्य पाई जाती है तो आपका अभ्यर्थी निरस्त किया जा सकता है। उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पे I agree कर देंगे, क्लिक करके और यहाँ पर I agree कर देंगे। अब यहाँ पर है थ्रू ओटीपी या फिर थ्रू पर्सनल डिटेल कैसे आपको लॉगिन करना है फॉर्म भरने के लिए। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए या फिर यहाँ पर जैसे आपको इच्छा करें। ओटीपी का मतलब है कि जो आपने मोबाइल नंबर दिया होगा वहाँ पे ओटीपी जाएगा, तो वहाँ पे जल्दी आप लॉगिन कर लेंगे। और इसमें क्या है कि आपको पूरी डिटेल भरनी पड़ेगी, हम इसी के थ्रू करते हैं। तो यहाँ पर पेट का registration number, date of birth, gender, domicile आप यूपी हैं क्या, उसके बाद कैटेगरी, उसके बाद वेरिफिकेशन कोड, ये सभी फिल कर लेंगे। तो हम यहाँ पर एक एक करके फिल कर लेते हैं। कुछ प्रोसेस आपको करके दिखाएंगे यहाँ पर, बाकी के जो प्रोसेस होगी पूरा सबमिट करने का मतलब मेन चीज़ें आपको हम यहाँ पर बता देंगे। उसके आगे फिर वही है कि आप नेक्स्ट करेंगे तो एड्रेस वगैरह आ जाएगा, उसको केवल आप चेक कर लीजिएगा। फिर नेक्स्ट करेंगे तो फोटो सिग्नेचर आ जाएगा, उसको आप चेक कर लीजिएगा। उसके बाद फिर सबमिट करके फीस पेमेंट कर दीजिएगा। तो उसके आगे कुछ उसमें ज़्यादा बचता नहीं है। मेन जो चीज़ें आपको समझ में नहीं आती, जहाँ पर दिक्कतें होती हैं, उतनी सारी चीज़ें आपको हम इसी वीडियो में बताने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो को आप लोग प्लीज़ जितना हो सके शेयर जरूर कर दीजिएगा, लाइक आप सभी कर दिया करें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब आप सभी जरूर कर लीजिए। तो हम सारी चीज़ें यहाँ पर फिल कर लेते हैं। और अगर आपको कैप्चा या वेरिफिकेशन कोड में कोई भी दिक्कत आए तो आप इसको रिफ्रेश कर लेंगे तो यहाँ पर दूसरा कोड भी आपको मिल जाएगा। हम यही वाला भर लेते हैं क्योंकि ये पढ़ने में आ जाएगा, कोई दिक्कत है नहीं। कैपिटल एन नाइन, उसके बाद फिर कैपिटल डी है, फिर स्मॉल जी है और स्मॉल जे है। कैटेगरी, अच्छा एक मिनट, पहले यहाँ पर हम domicile ऑफ यूपी यस कर देते हैं। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल कर लेते हैं। ठीक है, आप अपना सारी डिटेल फिल करिएगा सही सही।
और यहाँ पे जेंडर फीमेल, आप सभी को जेंडर फीमेल ही सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर कैटेगरी, आपकी जो कैटेगरी होगी आप वो कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पर पीईटी का रजिस्ट्रेशन नंबर, इतना करके आपको यहाँ पर क्लिक here to proceed पे क्लिक कर देना है। क्लिक here to proceed पे ओके कर देंगे। ठीक है, फिर आपकी सारी डिटेल यहाँ पर शो होने लगेगी, जिसमें आपका नाम, फादर या हस्बैंड का नाम, माता का नाम और कुछ और भी डिटेल होती है कि क्या आप स्पोर्ट्स कोटा में या फिर कोई अन्य जो freedom fighter ex serviceman में या फिर mobile number, email ID, marital state, क्या आपने कभी कोई स्टेट गवर्नमेंट या फिर कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कोई भी आपने सरकारी नौकरी पहले की है क्या, तो ये सारी डिटेल आपकी जो पहले वाली भरी होगी पेट के समय वही सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखेंगी। नीचे आप सभी देखेंगे तो आपका टेंथ का ट्वेल्थ का ऑलरेडी भरा हुआ होगा, लेकिन आपको बारहवीं का दोबारा से भरना पड़ेगा। यहाँ पर ये ट्वेल्थ का आप लोग भरेंगे दोबारा से, यहाँ पर इसको यस कर देंगे, इसको आप सभी यस कर देंगे, सॉरी हाँ यस हो गया। ये आपका ए एन एम का है, इसको भी यस कर दीजिए, और ये आपका रजिस्ट्रेशन का है, इसको भी यस कर दीजिए। और यहाँ पर ये वाला जो कोड वापस से आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। अब यहाँ पर जो समस्या आप सभी को आएगी यहाँ पर आएगी, इसमें क्या भरना है, आर you claiming, जो अभी हम बत-, आपको बता रहे थे, are you claiming any additional age relaxation, क्या आपको किसी अतिरिक्त आयु सीमा में छूट की आवश्यकता है? अगर आप ओवर एज होंगे तो बिल्कुल आपको यहाँ पर यस करना है, चाहे आप अपने आरक्षण के आधार पर आपको छूट लेनी हो आयु सीमा में या फिर संविदा वेटेज के आधार पर, जैसे भी आपको छूट लेना हो। तो यहाँ पर इनका हमने डेट ऑफ बर्थ क्या फिल किया था, उन्नीस सौ पंचानवे, मतलब इनकी एज अभी चालीस से कम है, तो इनको तो अतिरिक्त आयु सीमा में छूट की आवश्यकता है नहीं, तो इनका हम नो कर देते हैं, यहाँ पर नो हो गया, क्योंकि जो आपको आवश्यकता है नहीं फिर उसको यस करेंगे तो फिर आपको वो फॉर्म, अ, डीबी के समय आपसे पूछेंगे कि आप, आपने किसके आधार पर छूट के लिए क्लेम किया है। तो जैसे ये एससी कैटेगरी से हैं तो बिल्कुल उन-, इनको पाँच साल आयु सीमा में छूट मिलेगी, तो यस करने से भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर चाहें तो यस कर सकते हैं या फिर नो कर सकते हैं। लेकिन जिनको कोई भी ऐसा आधार नहीं है, यानी कि मान लीजिए कोई सामान्य वर्ग की सिस्टर है, ना तो आपके पास संविदा वेटेज है, ना तो आपके पास कोई आरक्षण के आधार पर छूट मिलने की उम्मीद है, तो फिर आपको वहाँ पर नो ही करना होगा। अगर यस करते हैं तो फिर आपको वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स दिखाने होंगे उसके लिए। ठीक है, यहाँ पर देखिए अगर आप कभी काम कर चुके हैं यूपी एनएचएम खाली एनएचएम, ठीक है, एनएचएम संविदा पर अगर आप, कभी आप काम कर चुके हैं तो आपको यहाँ पर यस करना है। और मान लीजिए आपकी ड्यूटी करते हुए आपको एक साल, दो साल, तीन साल हो गया है तो ठीक है, आप यहाँ पर एक साल, दो साल, तीन साल भर देंगे। लेकिन मान लीजिए अभी आपको कुछ महीने हुए हैं तो फिर आप क्या भरेंगे, ये दिक्कत आपको सभी को यहाँ पर आएगी। तो यहाँ पर फिर आप एक साल सेलेक्ट नहीं करेंगे अगर आपका एक साल से कम है तो, ठीक है। बाकी ये सभी डिटेल आप सभी को भरना होगा, ये सभी डिटेल भरना होगा। और नीचे आप जब यहाँ पर कैप्चा कोड फिल कर लेंगे, ये वाला कोड इसमें फिल कर लेंगे तो फिर आपको यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन आएगा। सबमिट करेंगे तो फिर नेक्स्ट पेज पर आपको अपने एड्रेस आदि देखने पड़ेंगे। वहाँ पे एड्रेस आप देख लीजिएगा अपना कि आपका पता सही है ना, और जो डिटेल आप यहाँ पर भरे होंगे वो डिटेल भी अगले पेज पर शो होगा। फिर जब वहाँ से नेक्स्ट करेंगे तो फिर आपको एक पेज और ओपन होगा जिसमें फ़ोटो और सिग्नेचर अगर आपका ठीक है तो केवल आप सबमिट कर देंगे, फीस पेमेंट कर देंगे। और अगर आपको फोटो सिग्नेचर अगर चेंज करना होगा तो आप चेंज करके उसके बाद सबमिट करके फिर फीस पेमेंट पच्चीस रुपये कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल मैं इस वीडियो में आपको यहीं तक हम बता पा रहे हैं, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में आपको हम पूरा फॉर्म सबमिट करके दिखाएंगे, फीस पेमेंट करके पूरा हम प्रोसेस करके दिखाएंगे। धन्यवाद।